Hello officers, welcome back to our channel. I hope आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना डेली टारगेट अच्छे से कंप्लीट कर रहे होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है, अब एग्ज़ाम डेट हम सभी को अनाउंस हो चुकी है। एग्ज़ाम मंथ दस मंथ बाद आप सभी का एग्ज़ाम्स रहने वाला है SSC CGL 2024 का। तो I hope आप सभी अब अच्छे से रफ्तार ले लिए होंगे और अच्छे से प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दिए होंगे। आज हमारा डे 46 का टारगेट रहने वाला है, प्री प्लस मेंस के ओरिएंटेड हम सभी पढ़ रहे हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के टारगेट को स्टार्ट करते हैं। टारगेट स्टार्ट करने से पहले बता दूं दोस्तों, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि ऐसे ही डेली अपडेट्स आपको मिलते रहे। तो फर्स्ट स्लॉट में जैसा कि आप सभी को पता, हम सभी इंग्लिश वोकेबलरीज करते हैं। तो आज आपको आठ सौ इक्यावन से आठ सौ पचहत्तर तक वन एंटोनियम्स करने हैं, वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस करने हैं, जो कि हम सभी ब्लैक बुक में से फॉलो कर रहे हैं। ठीक है, बुक की जो PDF है मैंने ऑलरेडी ग्रुप में प्रोवाइड कर रखी है, वहाँ से जाके एक्सेस कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप सभी को। एंड डेली आपको तीस से चालीस मिनट की इंग्लिश की रीडिंग करनी होती है। अगर एनसीईआरटी रीड कर रहे हो तो लास्ट चैप्टर है क्लास एट का, चैप्टर नंबर इलेवन, इसे आपको अच्छे से कंप्लीट कर लेना है। साथ ही में नॉवेल्स पढ़ते हो तो नॉवेल्स रीड करना है। एंड एक ग्रुप में मैं डेली एडिटोरियल भी सेंड करता हूँ, उसे भी आपको रीड करना है, उसके सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है एंड उसके वोकेबलरीज को एक सेपरेट नोट कॉपी में नोट डाउन करना है। इसके बाद ग्रामर में हमारा प्रीपोजिशन चैप्टर चल रहा था, तो ये हमने थ्योरी कल कंप्लीट कर ली थी। आज इसके पी वाई के क्वेश्चंस करने हैं, तो आप सभी को ये वाला वीडियो आज अच्छे से कंप्लीट करना है, साथ ही में प्रैक्टिस करने क्वेश्चंस के या नोट्स कॉपी जरूर बनाने हैं। ठीक है, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगे उन्हें नोट करके ज़रूर लिख लीजिएगा। उसके बाद डेली हम कैलकुलेशंस करते हैं। मैथमेटिक्स स्टार्ट करने से पहले दस से पंद्रह मिनट हमें लगता है कैलकुलेशंस में। इसमें हम क्या करते हैं, आज आपको जो है ट्वेल्व से लेकर ट्वेंटी टू तक स्पीड में जितनी भी स्पीड में टेबल्स लिख सकते हो वो लिखने हैं आपको। फिर टेन से लेकर ट्वेंटी सेवन तक स्क्वायर रूट लिखने हैं एंड वन से लेकर फिफ्टीन तक क्यूब रूट लिखने हैं, इंपॉर्टेंट फ्रैक्शंस लिखने हैं, ठीक है, परसेंटेज वैल्यू वाली, एंड फोर डिवीजन के questions for multiplication and four subtraction के रैंडम क्वेश्चंस आपको लगाने होते हैं। उसके बाद हम अपने मैथमेटिक्स स्लॉट पे आते हैं, जो कि हमारा एसआई चैप्टर चल रहा है। इसमें चैप्टर वीडियो नंबर फाइव आज आपको कंप्लीट करना है। ऑलरेडी मैंने ग्रुप में सारी की सारी क्लासेस प्रोवाइड कर दी है, वो जाके आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। एंड नेक्स्ट मंडे से हमारा जो आने वाला मंडे है, इस मंडे से हमारा एडवांस मैथ भी स्टार्ट हो जाएगा। तो जल्दी जल्दी हम सभी अपना सिलेबस कंप्लीट करेंगे ताकि रिवीजन में हम हमारे पास एम्पल टाइम हो सके, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो सके और बेनिफिट ले सके अपने प्रिपरेशंस में। ठीक है, जल्दी स्टार्ट करने का। उसके बाद हम सभी स्लॉट थ्री पे रीजनिंग कर रहे हैं। रीजनिंग में हमारा जो है काउंटिंग फिगर्स की थ्री हंड्रेड तक हमने पी वाई क्यू क्वेश्चंस कर लिए हैं। अगर किसी भी कैंडिडेट्स का रह गया होगा तो एक से दो दिन का आप सभी को समय मिलेगा, इसमें आप अपना कंप्लीट कर सकते हैं। बाकी क्या करेंगे कैंडिडेट जिनका कंप्लीट हो चुका है वो अपना जितने भी चैप्टर अभी रीजनिंग में हमने कंप्लीट किए हैं उसकी थ्योरी को एक बार फिर से रिवाइज कर लेंगे। ठीक है, रिविज़न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कम से कम आपको SSC जर्नी में अपने सिलेबस को 20 से 25 बार रिवीजन कर लेना है, ठीक है। जैसे मैं रिवीजन करा रहा हूँ उसी तरीके से आपको रिवीजन करते हुए चलना है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है रिवीजन, ठीक है, ताकि आपके जो सारे कॉन्सेप्ट है एक फिर से माइंड में फिट हो सके, आपको ऐसा ना लगे कि कुछ भी आप भूल गए हो। तो बार बार चीज़ों को रिवाइज़ करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अपने सिलेबस को कवर करने से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपने जो भी पढ़ा हुआ है उसका रिवीजन करना। तो रिवीजन ज़रूर करना है आप सभी को, ठीक है। उसके बाद नई चीज़ें स्टार्ट करेंगे। एंड इसी तरीके से हमारा जीके जीएस में बायोलॉजी की थ्योरी अच्छे से कंप्लीट कर ली है हमने, साथ ही में पीवाई के क्वेश्चंस भी किए हैं। तो आज इसमें भी आपको रिवीजन का थर्ड डे रहने वाला है, तो इसमें भी बायोलॉजी को भी अच्छे से रिवाइज़ करना है। जो नोट्स कॉपी आपने बनाए थे उस नोट्स कॉपी को रिवाइज़ करना है। रिवीजन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आप सभी को रिवीजन पर भी जोर दे रहा हूँ, ठीक है। सिलेबस कंप्लीट करने से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रिवीजन। जो आपने पढ़ा है अगर वो आपको अच्छे से याद ही नहीं होगा तो फिर क्या आपका फ़ायदा हुआ पढ़ने का, ठीक है, और क्या आपका फ़ायदा होगा जो आगे आप न्यू चीज़ पढ़ोगे। तो इसलिए रिवीजन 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 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ज़रूर रिवाइज़ करें अपने जो भी पढ़ा हुआ है। इसके बाद हम सभी आ, जो है करंट करंट अफेयर अभी स्टार्ट नहीं किया है, जब नोटिफिकेशन आ जाएगा तब स्टार्ट कर देंगे। और किसी को पढ़ना है तो इंडोलोगोस यूट्यूब चैनल पे मंथली कंप्लीशंस आती है, वो पढ़ सकते हो, या फिर मैंने आ, सर की जो PDF मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड कर दी है डॉक्टर गौरव गर्ग की, उसे PDF से आप कंप्लीट कर सकते हो। एंड स्टैटिक जीके में रिवर्स साइड सिटी या इसके इस टॉपिक की जो है आज पीवाई के क्वेश्चंस लगा लेने हैं बुक में से, ठीक है। आ, जितने भी पीवाई के क्वेश्चंस हैं सभी के सभी अच्छे से आपको अटैम्प्ट कर लेना है। फिर कल हमारा न्यू टॉपिक स्टार्ट हो जाएगा स्टैटिक जीके में। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। कोई भी डाउट रहेगा तो कमेंट करके पूछ सकते हो, एंड पर्सनली मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, मिस्टर विनीत के नाम से आप सभी को मिल जाऊंगा। एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। Thanks for watching officer. तो मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।